कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरा इस यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाने जा रहा है हॉट एंस और शूप चिकन तो आप लोग मेरी विडियो बने रहें और ज्यादा श्यादा संस्काइब और लाइक और सभी को सेर भी करिए तो चलने बनाते हैं नमस्क जो हिरो सबस्टेबल हम लेंगे जद्यूजर ढ는 7 जिसको अद्रग है चागे जिसको पर चूप करेंगे तो बारी की इसे कटेंगे कि अभी गाटिक भी कट दिये डिंजर गाटिक का ये चपए हो चुका है तो अभी हम कटेंगे गाजर को लेंगे पिले ठो अ हो । अ süसा को कि अधिका बारिक बारिक सीह हम कट देंगे अची तरह से स्थोप के लिए तो तरीके से कटिंग करेंगे तो यह वी आजर मेरा काट चुका है अभी वह और यह मैं ने लिया है इनीश को भी काट लिया है आप चाहे तो सब्स आप ने सबसे भी डाल सब्सक्राइब लेकिन इसमें में ज्यादा नई है प्याज गाजा बेन इस डालूंगा और चिकन शुप इस लिए ज्यादा में बैज नई डालोंगा लगा तो में चिकन आचुका है इसको चोड़कटी beach में करके मिक्सर में डालके पोड़ा सा पानी डालके फिर इसको अच्छी पिस लूँगा क्योंकि चिकन सुप है तो चिकन का प्रेबर काफी अच्छा आना चाहिए और चिकन कीमा करके भी डालेंगे सुप में तो यह मेरा पिस के आ चुका है अभी कि तो आप चिकन को आहम फिर बारिक काटेंगे शुप के लिए तैयर करेंगे में स्लाइस में काट प्रके फिर चोटे चोटेए टुक्रों में बाङ्टर रहें तो इस तरह से मैंने इस भी करण हूं और इदर मेरा पेन बेट चुका है और यह गरम भी हो चुका है तो अभी इसमें हम रिफाइंड वल डाल देंगे पहले अब पहले तो अध्रक लसुन का जो था डिंजर गरलिक का शॉपिंग और डाल देंगे उसके बाद मैं अभी जो सब्जीया घाट के दाखे ति उसको डाल देंगे सब्सक्राइब करना नहीं सुप के लिए बना ना हूं तो यह थोड़ा क्रंची रहेगी ज्यादा कोक नहीं होगी यह तो यह चिकन के मैंने पीशेस कर लिया थे तो इसको मैं डाल दिया हूं तो मैंने जो बिस्के रहा था मिक्सर में चिकन का पेड़ मैं अभी इसमे डाल दूगा अच्छी तरह से और उबाल लेंगे अच्छी पड़ा गए हूं यह देखे आ चुका है अभी मेरा यह जो चिकन का एक पेड़ बनाया था तो इस तरह से इस मप्या ने थोड़ा पानी क करेंगे स्वाद अनुसार अपना और ब्लेक पेपर एट करेंगे अपने स्वाद अपने इसाब से कितने तीखा आपको पसंद है लेकिन होड़ें सब्सक्राइब तो थोड़ा तीखा यह मांगता इसमें कि यह से इस मैंने अपारा साब सब्सक्राइब और यह वह अब यह अब अच्छी तरह से पाग भी चुका आए और इसमे अब डालेंगे controller का गोल जो मैंने गोल के राखा है controller का इसको डाल देखेंगे कितना चाहिए मेरे को अभी और ठोड़ा एक चम उच और टो चम उच वर डालेंगे तो ये सही हो जाएगा कि नहीं फिर भी और थोड़ा क्योंकि पतला भी हो जाए तो भी अच्छा नहीं होगा दाट भी ज्याद होगा इसलिए इसाप से देना पड़ेगा आप लोग भी देखके इसी तरह से दिजिएगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना फिर अगला वीडियों मिलूंगा तब अबते के लिए आप सभी को धन्याबाद नमस्कार अगया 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 अगय